नमस्कार, मैं हूं सुरभि सिंह और स्वागत है आपका हमारे चैनल next9life पर। जी हां, जैसा कि आप सब जानते हैं कि jiah khan का केस अब तक चल रहा है। jiah khan 2013 को इस दुनिया को छोड़कर चली गई थी। वहीं आपको बता दें कि उनकी मां राबिया ने फिर से sooraj pancholi को लेकर याचिका दायर की थी, लेकिन अब sooraj pancholi को बड़ी राहत मिली है। आपको बता दें कि sooraj pancholi के खिलाफ फिर से राबिया, जो कि jiah khan की मां है, उन्होंने फिर से याचिका दायर की थी कि फिर से सारी जांच होनी चाहिए, जिस फ़ोन का इस्तेमाल sooraj pancholi उस समय कर रहे थे उसके चैट को रिकवर किया जाना चाहिए, क्योंकि उन्होंने कई चैट शायद डिलीट कर दी थी। लेकिन अब कोर्ट ने इस याचिका को खारिज कर दिया है और उन्होंने, आपको बता दें कि इसको खारिज कर दिया, sooraj pancholi को बड़ी राहत दी है। आपको बता दें कि sooraj pancholi के जो वकील हैं उन्होंने भी कहा है कि जब कोर्ट का फैसला पहले आ चुका है तो फिर से याचिका दायर करने की क्या ज़रूरत थी, जब ये केस अब बंद ही होने वाला है तो इसकी याचिका फिर से दायर क्यों की जा रही है। आपको बता दें कि लगातार ही ये केस चल रहा है और sooraj pancholi को कोर्ट के चक्कर लगाने पड़ रहे हैं। jiah khan की मां लगातार इस केस से जुड़ी हुई हैं कि उनकी बेटी को इंसाफ मिले, लेकिन अब उनके इस याचिका को खारिज कर दिया गया है। कोर्ट ने इस याचिका को खारिज कर दिया है और sooraj pancholi को बड़ी राहत दी है। आपको जानकारी दे दें कि jiah khan के मामले में jiah khan का निधन 2013 में हुआ था। jiah khan को आपने कई सारे मूवीज़ में देखा होगा, जैसे कि हाउसफुल, जैसे कि गजनी में वो आमिर खान के साथ भी दिखाई दी थी, लेकिन काफ़ी कम उम्र में उनका निधन हो गया था। लेकिन अब बड़ा फैसला सामने आया है कोर्ट का कि sooraj pancholi के खिलाफ जो याचिका दायर की गई थी उसे खारिज कर दिया गया है। तो फिलहाल क्या कहना है आपको कमेंट बॉक्स में बताइए। जुड़े रहिए हमारे साथ, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाना बिल्कुल।